Hello, my name is Nitin Gupta and welcome to Nitin Gupta Classes Keep Learning, Keep Practicing और कई सारे competitive levels में भी use होता है, तो देखते हैं एक बार Roman Numbers किस तरीके से लिखे जा सकते हैं, Hindu Arabic से, और Hindu Arabic form अगर दी जाए तो उससे Roman Numbers कैसे लिख सकते हैं, सबसे पहले इस चीज को समझने से पहले हम इडिसक्स करते हैं कि expanded form क्या होती है, क्यों यही हमारी help करेगा Roman Numerals लि नाईन यह सभी तरिका को आता ही है, इसी method का use करेंगे हम अपने Roman Numbers को लिखने के लिए, Roman numerals आप जैसे जानते हैं कि I use होता है 1 के लिए, V use होता है 5 के लिए, X use होता है 10 के लिए, L use होता है 50 के लिए, C use होता है 100 के लिए, T use होता है 500 के लिए और N use होता है thousand के लिए ये चीज़े हम पहले भी discuss कर चुके है और ये बहुती easily आप understand कर सकते है यहाँ पर सबसे पहला question आपको दिया गया है कि write in roman numerals दिये गए questions को, examples को आपको roman numbers में लिखना है तो सबसे पहले हमने आपको भी बताया था कि कोई भी number अगर दिया जाए तो सबसे पहले उसे expanded form में convert करेंगे and then उसके बाएद हम उनके roman numbers लिखने की कोशिश करेंगे expanded form number दिया गया था आपको 479 479 को roman number में लिखने के लिए सबसे पहले expanded form में लिखेंगे तो four double zero plus seven उसके बाद एक zero और साथ में आ जाएगा nine ये हो गया इसका expanded form 400 के लिए roman number सोचते है जहां से देखिए का d होता है 500 के लिए अगर उसमें से हम c को minus करते हैं that means 100 minus करते हैं तो क्या आ जाएगा 400 तो इसके लिए roman number हो गया c d अब आगे बढ़ते हैं 70 70 के लिए roman number 50 plus 2 times 10 that means l x x और अगर हम 9 के लिए roman number देखना चाहते हैं तो वो होता है i x जब 10 में से 1 minus करेंगे तो क्या आ जाएगा 9 और ये जो आपको मिला इसको अगर आप एक साथ लिए देते हैं तो ये बन जाएगा आपका 479 का roman neural which is c d l x x i x तो इस तरीके से आप बहुत ही easily किसी भी नंबर का roman number लिख सकते हैं एक और example देखते हैं 827 expanded form में लिखेंगे 800 plus 20 plus 7 इसके लिए अगर आप 800 का roman neural चाहते हैं तो 800 के लिए 500 plus c which is 100 और इसको आपको तीन पर एड़ करना होगा तो ये जाएगा d c c c 500, 600, 700, 800 800 का roman neural मिल गया 20 का roman neural होता है x x और 7 का roman neural होता है v ii और ये जो तीन आपने expanded form लिखने के बाए जो roman neurals निकाले इन तीनों को एक साथ लिख देंगे अगर आप तो आपको पूरा roman neural मिल जाएगा आपके number 827 के लिए इसी तरीके से अपने last part भी solve करेंगे एक बड़ा number लिया है हमने 1469 इसको expanded form में लेखेंगे 1000 प्लस 400 प्लस 60 प्लस 9 1000 के लिए roman number आपको पता ही है m होता है 1000 ते roman number मिल गया 400 के लिए अभी हमने उपर यूज किया था c d 60 के लिए l 50 प्लस 10 60 that means l x और 9 के लिए roman numeral होता है i x इन चारों को अगर हमने एक साथ लिए तो हमने एपना complete roman numeral मिल जाएगा जो होता है m c d l x i x तो ये इस तरीके से roman numeral आप लिख सकते हैं किसके लिए 1469 के लिए तो ये तो आपने समझा roman numeral कैसे लिखे जा सकते हैं hindu arabic जब दिया जाए और सेम इसी के तरीके से अगर हमें hindu arabic में लिखना हो और roman numeral दिये जाएं तो हम कैसे लिखेंगे एक बार वो समझते हैं तो आपको जैसे कि अभी आपने उपर expended form यूज़ किया था अलग ग्रोप है X अलग ग्रोप है और IV एक अलग ग्रोप है CD के लिए लोगर अगर हिंदु और एबिक में लिखेंगे तो वो होता है 400 L का मतलब होता है 50 X का मतलब होता है 10 IV का मतलब होता है 4 इन सब को आप क्या कर लिजे add कर लिजे 400, 450, 460 और आंसर आ गया 464 तो बहुत ही इसी भी आपने 464 अप्टेन गर लिया इस रोमन न्यूम्रल के लिए ऐसे ही हम नीचे वाले दियेगा एक्जामपल्स भी सॉल्व करेंगे B, D आप चानते हैं किसके लिए होता है 500 के लिए दो C भी ये गये हैं, that means 100 प्लस 100 वो हो जाएगा 200 L का मतलब होता है 50, X का मतलब होता है 10, V का मतलब होता है 5 और I का मतलब होता है 1 that means 5 प्लस 1 is 6, सभी को एड़ कर लिजे 500 प्लस 200 which is 700, 750, 760 और हो यह हो जागा 766 सेम इसी तरीके से हम अपने लास्ट पार्ट भी सॉल्ब करेंगे, C का मतलब होता है 100, 100 प्लस 100 प्लस 100 यह हो गया 300, L का मतलब 50, X का मतलब 10, और V का मतलब 5, 300 प्लस 50, 350, 360 और 365, इसी तरीके से बहुत इसी अपने सारे लोमन न उम्रोल से हैं, अगर आपको यह ऑच्छा लगा हो तो लटेज llüो से लिटेँ सीजह तो लेट मेडो इन दे कमेंट सक्षी नético and do share it with your friends. Subscribe to my channel Nitan Gupta Classes and press the bell icon to get the written notification of the latest videos. You can also follow me on Instagram and Facebook at Nitan Gupta Classes. You can also mail me at nitanguptaclasses17 at the rate gmail.com अज की वीडियो के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए, keep learning, keep practicing.